करोना के प्रभाव से हमारी मन की बाद भी अच्छूती नहीं रही है जब मैंने पिछली बार आपसे मन की बात की थी तब पैसेंजर ट्रेने बन थी बसे बन थी हवाई सेवा बन थी इस बार बहुत कुछ खुल चुका है स्रम एक स्पेशल ट्रेने चल रही है अन्य स्पेशल ट्रेने भी शुरू हो गई है तमाम सावधानियों के साथ हवाई जहाज उड़ने लगे है धीरे धीरे उद्योग भी चलना शुरू हुआ है यानि अर्थ वबस्ता का एक बड़ा हिस्सा अब चल पड़ा है खुल गया है ऐसे में हमें और जादा सतर्क रहने की आवश्यक्ता है दोगज की दूरी का नियम हो मुँपर मास्क लगाने की बात हो हो सके वहां तक घर में रहना हो ये सारी बातों का पालन उसमें जराभी डिलाई नहीं बरदनी चाहिए देश में सबके सामुहिक प्रयासों से कोरोना के खिलाप लड़ाई बहुत मजबूती से लड़ी जा रही है जब हम दुनिया की तरफ देखते हैं तो हमें अनुभव होता है कि वास्तों में भारत वास्यों की उपलब्ति कितनी बड़ी है हमारी जनसंख्या जादातर देशों से कई गुना जादा है हमारे देश में चुनवतियां भी भिन प्रकार की है लेकिन फिर भी हमारे देश में कोरोना उतनी तेजी से नहीं फैल पाया जीतना दुनिया के अन देशों में फैला कोरोना से होने वाले मृत्य दर भी हमारे देश में काफी कम है जो नुक्षान हुआ है उसका दुख हम सब को है लेकिन जो कुछ भी हम बचा पाए है वो निश्चित तोर पर देश की सामुहिक संकल्प शक्ति का ही परणाब है इतने बड़े देश में हर एक देश वासिने खुद इस लड़ाई को लड़ने की ठानी है ये पूरी मुहीम पीपल डिवन है साथियों देश वासियों की संकल्प शक्ति के साथ एक और शक्ति इस लड़ाई में हमारी सबसे बड़ी ताकत है वो है देश वास्यों की सेवाफ शक्ती वास्तों में इस महामारी के समय हम भारत वास्यों ने ये दिखा दिया है कि सेवा और त्याग का हमारा विचार केवल हमारा आदर्ष नहीं है बलकि भारत की जीवन पद्धती है और हमारी यहां तो कहा गया है सेवा परमो धर्मह सेवा स्वयम में सूख है सेवा में ही संतोष है आपने देखा होगा कि दूसरों की सेवा में लगे व्यक्ति के जीवन में कोई डिप्रेशन या तनाव कभी नहीं दिखता उसके जीवन में जीवन को लेकर उसके नजरिये में भरपूर आत्मविश्वास सकारक्त मक्ता और जीवन तता प्रतिपल नजर आती है साथियों हमारे डॉक्टर्स नर्सिंग स्टाफ सभाई कर्मी पुलीस कर्मी मिडिया के साथी ये सब जो सेवा कर रहे हैं उसकी चर्चा मैंने कई बार की है मन की बात में भी मैंने उसे जिक्र किया है सेवा में अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोगों के संख्या अनगिनत है ऐसे ही एक सज्जन है तमिलनाडू के सी मोहन सी मोहन जी मदुरे में एक सलून चलाते है अपनी महनत की कमाई से नों ने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए पांच लाख रुपे बचाये थे लेकिन नों ने ये पूरी राश्य इस समय जरुरत मंदों गरीबों की सेवा के लिए खर्च कर दी इसी तरह अगर तला मैं ठेला चला कर जीवन्यापन करने वाले गौतम दास जी अपनी रोज मरा की कमाई की बच्चत में से हर रोज दाल चावल खरिद कर जरुरत मंदों को खाना खिला रहे पंजाब के पठान कोट से भी एक ऐसा ही उधारन मुझे पता चला यहां दिव्यांग भायराजु ने दूसरों की मदद से जोड़ी गई चोटी सी पुझी से तीन हजार से अधिक मास्क बनवा कर लोगों में बांटे भायराजु ने इस मुश्किल समय में करीब सो परिवारों के लिए खाने का राशन भी जुटाया देश के सभी इलाकों से विमेंज सल्फ हेल्फ गुरुप के परिश्नम की भी अंगिनत कहानिया इन दिनों हमारे सामने आ रही है गावों में छोटे कस्पों में हमारी बहने बेटियां हर दीन हजारों के संख्या में मास्क बना रही है तमाम सामाजिक समस्ताय भी इस काम में इनका सयोग कर रही है साध्यों ऐसे कितने ही उधारण हर दिन दिखाई और सुनाई पड़ रहे हैं कितने ही लोग खुद भी मुझे कमी के चलते मैं बहुत से लोगों का बहुत से संख्यठनों का बहुत सी संस्ताओं का नाम नहीं ले पाता हूं सेवा भाव से लोगों की मदद कर रहे ऐसे सभी लोगों की मैं प्रसंसा करता हूं उनका आदर करता हूं उनका तहे दिल से अभेनंदन करता हूँ मेरे पैरे देशवासियों एक और बात जो मेरे मन को छू गई है वो है संकट की इस घड़ी में इनोवेशन तमाम देशवासी गावों से लेकर शहरों तक हमारे छोटे व्यपारियों से लेकर स्टार्ट अप तक हमारी लैप्स कुरोना के खिलाब लड आदव का उधार बहुत दिल्चस्प है राजेंद्र जी नासिक में सतना गाउं के किसान है अपने गाउं को कोरोना संक्रमन से बचाने के लिए हैं उन्होंने अपने ट्रेक्टर से जोड़कर एक सेनिराइजेशन मशीन बना ली है और यह इनोवेटिव मशीन भहुत प्र दूरी के लिए दुकान में बड़े पाइपलाइन लगा लिए हैं जिसमें एक छोर से वो उपर से सामान डालते हैं और दूसरी छोर से ग्रहक अपना सामान ले लेते हैं इस दोरान पढ़ाई के ख्षेत्र में भी कई अलग-अलग इनोवेशन शिक्षकों और चांत्रों ने मिलकर किये हैं ऑनलाइन क्लासिस वीडियो क्लासिस उसको भी अलग-अलग तरीकों से इनोवेट किया जा रहा है को रोना की वैक्सिन पर हमारी लेव्स में जो काम हो रहा है उस पर तो दुनिया भर की नजर है और हम सब की आशा भी किसी भी परिस्तिति को बदलने के ल हजारों सालों के मानुजात की यात्रा लगातार इनोवेशन से ही इतने आधुनेक दोर में पहुंची है इसलिए इस महामारी पर जीत के लिए हमारी विशेश इनोवेशन भी बहुत बड़ा आधार है साथियों कोरोना के खिलाफ लड़ाई का यह रास्ता लंबा है एक ऐसी आपदा जिसका पूरी दुनिया के पास कोई इलाची नहीं है जिसका कोई पहले का अनुव हो भी नहीं है तो ऐसे में नई-नई चुनवतियां और उसके करण परिशानियां हम अनुव हो भी कर रहे ह ये दुनिया के हर कोरोना प्रभावी देश में हो रहा है और इसलिए भारत भी इससे अच्छुता नहीं है हमारे देश में भी कोई वर्ग ऐसा नहीं है जो कठिनाई में नहो परेशानी में नहो और इस संकट की सबसे बड़ी चोट अगर किसी पर पड़ी है तो हमारे गरीब, मद्दूर, स्रमीक वर्ख पर पड़ी है उनकी तकलीफ, उनका धर्थ, उनकी पीडा शब्दों में नहीं कही जा सकती हम में से कौन ऐसा होगा जो उनकी और उनके परिवार के तकलीफों को अनुभव न कर रहा हो हम सब मिलकर इस तकलीफ को, इस पीडा को माटने का प्रयास कर रहे हैं पूरा देश प्रयास कर रहा है हमारे रेल्वे के साथ ही दिन रात लगे हुई है केंद्र हो, राज्य हो, अस्थानिय स्वराज की समस्ताय हो हर कोई दिन रात महनत कर रहे हैं जिस प्रकार रेल्वे के कर्मचारी अज्जुटे हुए है वे भी एक प्रकार से अग्रिम पंक्ति में खड़े कौरोना वारियर्स ही है लाखों, स्रमिकों को ट्रेनों से और बसों से सुरक्षित ले जाना उनकी खाने भीने की चिंता करना हर जिले में कौरंटाइन केंद्रों की व्यवस्था करना सभी की टेस्टिंग, चेक अप, उप्चार की व्यवस्था करना ये साब काम लगातार चल रहे हैं और बहुत बड़ी मात्रा में चल रहे हैं लेकिन साथियों, जो द्रश्य आज हम देख रहे हैं इससे देश को अतीत में जो कुछ हुआ उसके अवलोकन और भविश के लिए सीखने का आउसर भी मिला है आज हमारे स्रमिकों की पीडा में हम देश के पुर्वी हिस्से की पीडा को देख सकते हैं जिस पुर्वी हिस्से में देश का ग्रोथ इंजिन बनने की ख्षमता है जिसके स्रमिकों के बहुबल में देश को नई उचाई पर ले जाने का सामर्त है उस पुर्वी हिस्से का विकास भहुत आवशक है पूर्वी भारत के विकास से ही देश का संतुलित आर्थिक विकास संभव है देश ने जब मुझे सेवा का अवसर दिया तभी से हमने पूर्वी भारत के विकास को प्राफिक का दी है मुझे संतोष है कि बीते वर्षों में इस दिशा में बहुत कुछ हुआ है और अब प्रवासी मद्दूरों को धेखते हुए बहुत कुछ नए कदम उठाना भी हावशक हो गया है और हम लगातार उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं जैसे कहीं स्थमीकों की स्किल मैपिंग का काम हो रहा है कहीं स्टार्ट अप्स इस काम में जूटे हैं कहीं माईगिरेशन कमिशन बनाने की बात हो रही है इसके अलावा केंदर सरकार ने अभी जो फैसले लिये है उससे भी गाउं में रोजगार, स्फरोजगार, लगुद्यों को से जुड़ी विशाल संभावनाएं खुली है इस फैसले इन स्थित्यों के समाधान के लिए है आत्म निर्भर भारत के लिए है अगर हमारे गाउं आत्म निर्भर होते हमारे कस्बे, हमारे जीले, हमारे राज्य आत्म निर्भर होते तो अनेक समस्याओं ने वो रूप नहीं लिया होता जिस रूप में वो आज हमारे सामने खड़ी है लेकिन अंधेरे से रोशनी की और बढ़ना मानव स्वभाव है तमाम चनोतियों के बीश मुझे खुशी है कि आत्म निर्भर भारत पर आज देश में व्यापक मन्थन शुरू हुआ है लोगों ने अब इसे अपना अभियान बनाना शुरू किया है इस मिशन का नेत्रुत्व देश वासी अपने हाथ में ले रहे है बहुत से लोगों ने तो ये भी बताया है कि उन्होंने जो जो सामान उनके इलाके में बनाये जाते हैं उनके पूरी लिश्ट बना गी है ये लोग अब इन लोकल प्रोडुक्स को ही खरीद रहे हैं और वोकल्फ और लोकल को प्रमोट भी कर रहे हैं मेकिन इंडिया को बढ़ावा मिले इसके ल बिहार के हमारे एक साथी स्रिमान हिमांस्वी ने मुझे नमो एप पर लिखा है कि वो एक ऐसा दिन देखना चाहते हैं जब भारत विदेश से आने वाले आयात को कम से कम कर दें चाहे पैट्रोल, डिज्वल, इंधन का आयात हो, इलेक्ट्रोनिक आइटम्स का आयात हो, य या फिर खाद्य देल का आयात हो, मैं उनकी भावनाओं को समझता हूँ, हमारे देश में कितनी इसी चीजे बहार से आती हैं, जिन पर हमारे इमानदा टेक्सपेर्स का पैसा खर्च होता है, जिनका वीकल्प हम आसानी से भारत में तयार कर सकते हैं, असम के सूधित ने मु बैंबू प्रोडक को एक ग्लोबल ब्रैंड बनाएंगे, मुझे पुरा भरोसा है आत्म निर्भर भारत अभ्यान इस दसक में देश को नई उचाही पर ले जाएगा, मेरे प्यारे देश्वासियों, कोरोना संकट के इस दौर में मेरी विश्व के अनेएक नेताओं से बा आचित होती हैं, तो मनें देखा इन दिनों उनकी बहुत ज़्यादा दिल्चस्पी योग और अईरुवेद के समन में होती हैं, कुछ नेताओं ने मुझसे पूछा कि कोरोना के इस काल में ये योग और अईरुवेद कैसे मदद कर सकते हैं, साथियों, अंतर राष्ट्य योग दिवस जल्द ही आने वाला है, योग जैसे जैसे लोगों के जीवन से जुड़ रहा है, लोगों में अपने स्वास को लेकर यागुरुकता भी लगातार बढ़ रही है, अभी कोरोना संकट के दोरान भी ये देखा जा रहा है, कि होलिवूड से हरिद्वार तक घर म अपनाना चाहा है, कितने ही लोग जिन्नों ने कभी योग नहीं किया, वे भी या तो ओनलाइन योग क्लास से जुड़ गए हैं, या फिर ओनलाइन वीडियो के माध्यम से भी योग सीख रहे हैं, सही मैं योग, कम्यूनिटी, इम्यूनिटी और यूनिटी सब के लिए योग आज इसलिए भी जाद आहम है, क्योंकि ये वायरस हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को सबसे अधाईक प्रभावित करता है, योग में तो रेस्पिरेटरी सिस्टिम को मजबूत करने वाले कई तरह के प्राणायम है, जिनका असर हम लंबे समय से देखते आ रहे हैं, ये टाइम टेस्टिट टेक्निक्स हैं, जिसका अपना आलग महत्व है, कपाल भाती और अनुलोम बिलोम प्राणायम से अधिकतर लोग परिचित होंगे, लेकिन बस्तरिका, शितली, ब्रहामरी जैसे कई प्राणायम के प्रकार है, जिसके अनेक लाब भी है, वैसे आपके जीवन में योग को बढ़ाने के लिए, आयुश मंत्राले ने भी इस बार एक अनोखा प्रयोग किया है, आयुश मंत्राले ने माई लाइफ, माई योग नाम से अंतराष्टिये वीडियो ब्लॉग उसकी प्रतियोगीता शुरू किये है, भारती नहीं, पूरी दुनिया के लोग इस प्रतियोगीता में हिस्सा ले सकते हैं, इसमें हिस्सा लेने के लिए आपको अपना तीम मिनिट का एक वीडियो बना करके अप्लोड करना होगा, इस वीडियो में आप जो योग या आशन करते हुए, वो करते हुए दिखाना है, और योग से आपके जीवन में ज वश्य भाग लें और इस नए तरीके से आंतर राष्टिय योग दिवस में आप हिस्सेदार बनिये। साथियों हमारे देश में करोड़ों करोड़ गरीब दसकों से एक बहुत बड़ी चिंता में रहते आए हैं। अगर बिमार पढ़ गए तो क्या होगा। अपना इलाज कराएं या फिर परिवार के लिए रोटी की चिंता करें। इस तकलीब को समझते हुए। इस चिंता को दूर करने के लिए ही करीब देड़ साल पहले आउश्मान भारत योजना शुरू की गई थी। कुछी दिन पहले आउश्मान भारत के लाभारतियों की संख्या एक करोड के पार हो गई है। एक करोड से ज्यादा मरीज मतलब देश के एक करोड से अधिक परिवारों की सेवा हुई है। एक करोड से ज्यादा मरीज का मतलब क्या होता है मालूम है। एक करोड से ज्यादा मरीज मतलब नौर्वेज जैसा देश, सिंगापूर जैसा देश, उसकी जो टोटल जनसंग क्या है, उससे दो गुना लोगों को मुप्त में इलाज दिया गया है, अगर गरीबों को अस्पताल में भरती होने के बाद, इलाज के लिए पैसे देने तो उन्हें एक मोटा मोटा अंदाज है, करीब करीब 14,000 करोड रुपिय से भी जादा अपनी जेप से खर्च करने पड़ते हैं, आईश्मान भारत योजना ने गरीबों के पैसे खर्च होने से बचाए हैं, मैं आईश्मान भारत के सभी लाभारतियों के साथ साथ मरीजो का उपचार करने वाले सभी डॉक्टरों, नर्सेश और मेडिकल स्टाप को भी बधाई देता हूँ, आईश्मान भारत योजना के साथ एक बहुत बड़ी विशेस्ता पॉर्टेबिलिटी की सुविधा भी है, पॉर्टेबिलिटी ने देश को एकता के रंग में रंगने म में भी मदद की है, यानि बिहार का कोई घरीब अगर चाहे, तो उसे करनाट का में भी वही सुविधा मिलेगी, जो उसे अपने राज्य में मिलती, इसी तरह मार्ष का कोई घरीब चाहे, तो इस एलाज की वही सुविधा तमिलनाडु में मिलती, इस योजना के कारण, किस प्रशिक शेत्र में जहां स्वास्त की ववस्ता कमजूर है वहां के गरीब को देश के किसी भी कौने में उत्तम इलाज करानी की सहुलियत मिलती है। इन लाभार्थियों में ज्यादातर लोग ऐसी बिमारियों से पिडित थे जिनका इलाज सामान्य दवाओं से संभव नहीं था। इन में से सत्तर प्रतिशत लोगों की सरजरी की गई है। आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी तकलिफों से इन लोगों को मुक्ति मिली है। मडिपूर के चुराचानदपूर में छ़ साल के बच्चे केलेन सांग उसको भी इसी तरह आविश्मान योजना से नया जीवन मिला है। केलेन सांग को इतनी छोटी उम्र में ब्रेन की गंभीर बिमारी हो गई। इस बच्चे के पिता दिहाडी मद्दूर है और मां बुनाई का काम करती है। ऐसे में बच्चे का इलाज कराना बहुत कठीन हो रहा था। लेकिन आविश्मान भारत योजना से अब उनके बेटे का मुप्ति इलाज हो गया है। कुछ इसी तरह का अनुभव पुडिचेरी की अमुर्था वल्ली जी का भी है। उनके लिए भी अविश्मान भारत योजना संकट मोचक बन कर आई है। अमुर्था वल्ली जी के पती की हार्ट एटेक से दुखत मुर्ति हो चुकी है। उनके 27 साल के बेटे जीवा को भी हार्ट की बिमारी थी। डॉक्टर्स ने जीवा के लिए सर्जेरी की सलहा दी थी। लेकिन दिहारी मद्दूरी करने वाले जीवा के लिए अपने खर्ट से इतना बड़ा आपरेशन करवाना संभवी नहीं था। लेकिन अमूर्था वली ने अपने बेटे का अविश्मान भारत योजना में रेजिस्टरेशन करवाया और नव दिनों बाद बेटे जीवा के हार्ट के सर्जेरी भी हो गई। साथियों मैंने आपको सिर्फ तीन चार गटनाओं का जिक्र किया। आविश्मान भारत से तो ऐसे एक करोड से अधिक कहानिया जुड़ी हुई है। ये कहानिया जीते जागते इंसानों की है। दूख तकलीप से मुक्त हुए हमारे अपने परिवार जनों की है। आप से मेरा आग्रह है। कभी समय मिले तो ऐसे व्यक्ति से जरूर बात करिएगा। जिसने आविश्मान भारत योजना के तहट अपना इलाज कराया हूँ। आप देखेंगे कि जब एक गरीब बिमारी से बहार आता है तो उसमें गरीबी से लड़ने की भी थाकत नजर आने लगी है। और मैं हमारे देश के इमानदार टैक्सपेर से कहना चाहता हूँ। आविश्मान भारत योजना के तहट जिन गरीबों का मुपते लाज हुआ है। उनके जीवन में जो सुक आया है, संतोश मिला है। उस पुन्य के असली हकदार आप भी है। हमारा इमानदार टैक्सपेर भी इस पुन्य का हकदार है। मेरे फैरे देश वास्यों, एक तरफ हम महामारी से लड़ रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमें हाल में पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में प्रकुरुतिक आपदा का भी सामना करना पड़ा है। पिछले कुछ हपतों के दोरान हमने पश्चिम मंगाल और उडिसा में सूपर साइक्रौन हमफान का कहर देखा। तुफान से अनेकों घर तबाह हो गए, किसानों को भी भारी नुक्सान हुआ। हालात का जाय जा लेने के लिए मैं पिछले हपते और उडिसा और पश्चिम मंगाल गया था। पश्चिम मंगाल और उडिसा के लोगों ने जिस हिम्मत और बाहतुरी के साथ हालात का सामना किया है, प्रसौशनी है। संकट की इस गड़ी में देश भी हर तरह से वहाँ के लोगों के साथ खड़ा है। साथियों, एक तरब जहां पुर्वी भारत तुफान से आई आपदा का सामना कर रहा है, वहीं दूसरी तरब देश के कई हिस्से टिड्डियों या लोकस के हमले से प्रभावित हुए है। इन हमलों ने फिर हमें याद दिलाया है कि छोटा सा जीव कितना नुक्सान करता है। टिड्डी दल का हमला कई दिनों तक चलता है। बहुत बड़े क्षेत्र पर इसका प्रभाव पड़ता है। भारत सरकार हो, राज्य सरकार हो, कृषी विभाग हो, प्रसासन भी इस संकट के नुक्सान से बजने के लिए किसानों के मदद करने के लिए, आधुनिक समसाधनों का भी उपयोग कर रहा है। नई-नई आविश्कार के तरफ भी ध्यान दे रहा है। और मुझे विश्वास है कि हम सब मिल करके हमारे कृषिक शेत्र पर यह जो संकट आया है उससे भी लोहा लेंगे बहुत कुछ बचा लेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों कुछ दिन बाद ही 5 जून को पुरी दुनिया विश्व परियावरन दिवस मनाएगी विश्व परियावरन दिवस पर इस साल की थीम है बायो डाइवर्सिटी याने जैव विवीदिता वरतमान परिस्तितियों में यह थीम विशेश रुप से महत्वपूर है लोगडाउन के दौरान पिछले कुछ हपतों में जीवन के रप्तार थोड़ी धीमी जरूर हुई है लेकिर इससे हमें अपने आसपास परकूती की समरुद्ध विविदिता को जैव विविदिता को करीब से देखने का आउसर भी मिला है आज कितने ही ऐसे पक्षी जो प्रदुशन और सोर सरावे में ओजल हो गए थे सालों बाद उनकी आवाज को लोग अपने घरों में सून रहे हैं अनेक जगहों से जानवरों के उन्मुक्त विचरण की खबरे भी आ रही हैं मेरी तरह आपने भी सोशल मीडिया में जरूर इन बातों को देखा होगा पढ़ा होगा बहुत लोग कह रहे हैं लिख रहे हैं तस्वीरे साजा कर रहे हैं कि वो अपने घर से दूर दूर पहाडियां देख पा रहे हैं दूर दूर जलती हुई रोशनी देख रहे हैं इन तस्विरों को देखकर कई लोगों के मन में ये संकल्प उठा होगा क्या हम उन द्रश्चों को ऐसे ही बना रह सकते हैं इन तस्विरों ने लोगों को प्रकृति के लिए कुछ करने की प्रेणा भी दिया है नदियां सधा स्वच्छर हैं पसुपक्षियों को भी खुल कर जीने का हक मिले आसमान भी साप सुथरा हो इसके लिए हम प्रकुरते के साथ तालमेल बिठा कर जीवन जीने की प्रेना ले सकते हैं मेरे प्यारे देशवासियों हम बार बार सुनते हैं जल है तो जीवन है जल है तो कल है लेकिन जल के साथ हमारी जिम्मेवारी भी है वर्षा का पानी बारिस का पानी यह हमें बचाना है एक एक बूंद को बचाना है गाउं गाउं वर्षा के पानी को हम कैसे बचाएं परंप सकते हैं, पाज दिन, साथ दिन भी अगर पानी रुका रहेगा, तो धरती मां के पास बुजाएगा, पानी फिर जमिन में जाएगा, वही जल जीवन की शक्ति बन जाएगा, और इसलिए इस वर्शारूत में हम सब का प्रयास रहना चाहिए, के हम पानी को बचाएं, पानी को समरक्षन करें मेरे प्यारे देशवासियों स्वच्छ परियावरन सीधे हमारे जीवन हमारे बच्चों के भविश का विशा है इसलिए हमें व्यक्तिकत स्तर पर भी इसकी चिंता करनी होगी मेरा आप से अनुरोध है कि इस परियावरन दिवस पर कुछ पेड़ अवश्च लगाएं और प्रकूति की सेवा के लिए कुछ ऐसा संकल्प अवश्च लें जिससे प्रकूति के साथ आपका हर दिन का रिस्ता बना रहे हैं हाँ गर्मी बढ़ रही हैं इसलिए पक्षियों के लिए पाने का इंतिजाम करना मद भूलिएगा साथियों हम सबको ये भी ध्यान रखना होगा कि इतनी कठीन तपशा के बाद इतनी कठिनाईयों के बाद देश ने जिस तरह हालत सा भाला है उसे बिगडने नहीं देना है हमें इस लड़ाई को कमजोर नहीं होने देना है हम लापरवा हो जाए सावधानी छोड़ दे ये कोई विकल्प नहीं है करोना के खिलाब लड़ाई अब भी उतनी ही गंबीर है आपको आपके परिवार को करोना से अभी भी उतना ही गंबीर खत्रा हो सकता है हमें हर इंसान की जिन्गी को बचाना है इसलिए दोगज की दुरी चहरे पर मास्क हाथों को धोना इन सब सावधानियों का वैसे ही पालन करते रहना है जैसे अभी तक करते आये है मुझे पुरा विश्वास है कि आप अपने लिए अपनों के लिए अपने देश के लिए ये सावधानी जुरूर रखेंगे इसी विश्वास के साथ आपके उत्तम स्वास के लिए मेरी हारदिक शुपकावना है अगले मेने फिर एक बार मन की बात अनेक नए विश्वाओं के साथ जुरूर करेंगे धन्यवाद नमस्कार आप देख रहे थे प्रधान मंत्री की मन की बाद जिसमें प्रधान मंत्री ने एक बार फिर से आत्म निर्भर भारत का अभ्यान किया है भारत के आत्म निर्भरता की बात की है तबान चुशेत्रों में चुनोतियों की बात जरूर की है लेकिन ये भी कहा कि चुनोतियों कात्त प्रभब बात हम रड़ है झाल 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 झाल